So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं class 9th social science का चैप्टर नंबर 2 का नेक्स्ट वीडियो। तो जैसा कि इसके लास्ट वाले वीडियो में हमने क्या किया था, हिमालय के बारे में डिस्कशन कर लिया था। हमें मालूम है कि जो हमारा इंडिया है इसको ज्योग्राफिकल बेसिस के आधार पर या ज्योग्राफिकल बेसिस पर पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट उसमें से क्या था, हमारा हिमालय था। दूसरा पार्ट हमारा क्या है, अभी हम लोग देखेंगे द वास्ट नॉर्दर्न प्लेन्स। मतलब नॉर्दर्न प्लेन्स मतलब हमारे इंडिया के नॉर्थ वाले एरिया में जो बहुत बड़े-बड़े मैदान है, जहाँ पर बहुत सारा रिवर जो है फ्लो होती हैं, गंगा हो गया, यमुना हो गया और गंडक हो गया, कोसी हो गया, बहुत सारे रिवर्स जो हैं फ्लो होती हैं, सिंधु, सतलज, ये सब के बारे में जो है हम लोग क्या करने वाले हैं इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। The vast plain of the north are prominent geographical features of Indian subcontinent. They spread across Pakistan, India, Bangladesh. जिस हम लोग नॉर्थ प्लेन की बात कर रहे हैं ना, ये नॉर्थ प्लेन सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ हमारे इंडिया में है, इसका कुछ हिस्सा हमें पाकिस्तान में भी देखने को मिलता है, कुछ हिस्सा हमारे भारत में है, मैक्सिमम पोर्शन हमारे इंडिया में है, और इसका जो कुछ पोर्शन है वो कहां पर है, बांग्लादेश में भी जो है ये डिस्ट्रीब्यूटेड है। To the west lies Indus River Valley and middle the Ganges River Valley and the east is the Brahmaputra River Valley. अब जो हम लोग जो नॉर्दर्न ईस्ट या नॉर्दर्न प्लेन्स की जो बात कर रहे हैं, ये तीन नदियों के बीच में या तीन नदियों के कारण जो है बना हुआ है। इसके सबसे ईस्ट अगर वेस्ट साइड में हम लोग बात करें तो वेस्ट साइड में कौन है, इंडस रिवर है, मिडिल में गंगा रिवर है, और जो इसका ईस्टर्न साइड है वहां पर ब्रह्मपुत्रा रिवर है। ये तीनों ही बहुत बड़ी नदियां हैं जो अपने आसपास क्या करती हैं, प्लेन्स का जो है फॉर्मेशन करती हैं और काफी फर्टाइल लैंड जो है ये बनाती हैं। That's why it is also called the Indus Ganges Brahmaputra plain. इसीलिए इसको जो है क्या करते हैं हम लोग, इंडस गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन के नाम से भी जो है इसको हम लोग जानते हैं। They form after the Himalayas was created. अब ये जो है, ये जो प्लेन्स का फॉर्मेशन हुआ है ये हिमालय के फॉर्मेशन के बाद में हुआ है। That's why we call the plains as a gift of the Himalayas. इसीलिए इन प्लेन्स को हम लोग हिमालय का क्या बोलते हैं, गिफ्ट बोलते हैं। They have always been the cradles of the civilization and the culture. और यहीं पर पहले से ही क्या हुआ है, सिविलाइजेशन और कल्चर का जो है यहां से क्या हुआ, जन्म हुआ है। They offer all facilities for earning a livelihood. That is why large percentage of India's population lives here. और यहाँ पर किसी इंसान को जीवित रहने के लिए, यहाँ पर सर्वाइव करने के लिए जो जो बेसिक नीड्स की जरूरत पड़ती है, जैसे वाटर हो गया, फर्टाइल लैंड हो गया, इसके अलावा जो है लकड़ी हो गया, जितनी भी चीजें जो चाहिए एक आम आदमी को लाइफ को सर्वाइव करने के लिए, वो सारा का सारा चीज जो है यहाँ पर हमें देखने को जो है मिल जाता है। इसलिए इंडिया का जो मैक्सिमम जो पॉपुलेशन है ना, ये इसी प्लेन एरिया पर जो है एग्जिस्ट करता है। और इसी प्लेन एरिया में जो दो मेजर स्टेट्स आते हैं, एक है बिहार और दूसरा क्या है यूपी। तो ये दोनों का जो पॉपुलेशन है ये काफी ज्यादा डेंस है। उसका रीजन क्या है, क्योंकि यहां पर लाइवलीहुड के लिए बेसिक नीड्स जो हैं वो पहले से काफी समय से क्या है अवेलेबल है। अगर आप अकेले यूपी को देखो तो यूपी का पॉपुलेशन जो है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग लगभग 22 से 23 करोड़ के बीच में है। इतना पॉपुलेशन तो पाकिस्तान का नहीं है जितना पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश का है। तो उसका रीजन क्या है समझ में आ गया, फर्टाइल लैंड्स हैं, इसके अलावा यहां पर अर्निंग करने के लिए, लाइवलीहुड करने के लिए बहुत सारी चीजें जो है यहां पर अवेलेबल है। गन्ना की खेती कर सकते हैं, चावल की खेती कर सकते हैं, सब्जियां बहुत अच्छे से होती हैं, पानी का कोई दिक्कत नहीं होता है। ये सब चीजें के कारण से यहाँ पर पॉपुलेशन क्या होंगे, डेंस होते हैं। अब आप खुद सोचो, जहां पर आपको अपने लाइफ को सर्वाइव करने के लिए बेसिक चीजें जहां पर भी मिलेंगी उसके आसपास ही तो लोग क्या होंगे, अपना लाइवलीहुड के लिए क्या करेंगे, वहीं पर तो अपना घर बनाएंगे ना, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि घर कहीं पर भी बना लेंगे, जहां पर उनको बेसिक नीड्स फुलफिल होंगी वहीं पर वो घर बनेंगे। और ये बेसिक नीड्स इन्हीं नॉर्दर्न प्लेन्स पर जो है क्या होती हैं, जो फुलफिल जो है होती हैं। Topographically the vast plain are similar but they are harbour immense diversity. अब देखो यहां पर ये जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं ये देखने में भले ही प्लेन्स हैं लेकिन इनमें बहुत सारे जो है डाइवर्सिटी जो है पाई जाती है, ठीक है। Rainfall is not uniform across the region. जिस हम लोग नॉर्दर्न प्लेन्स की बात कर रहे हैं उस नॉर्दर्न प्लेन्स में जमीन जो है भले ही प्लेन है लेकिन हर जगह जो रेनफॉल होता है वो क्या होता है, सेम जो है रेनफॉल नहीं होता है, ठीक है। Rice is the main crop in the eastern plain while the wheat is the main crop in the western plains. Western Uttar Pradesh, Haryana, Punjab. अगर हम लोग इस जिस प्लेन के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं उस प्लेन के अगर ईस्ट वाले हिस्से में देखें तो वहां पर बहुत ज्यादा बारिश होती है और बहुत ज्यादा बारिश होने के कारण से क्या होता है कि वहां पर राइस हो गया, वहां पर जूट हो गया, ये सारे चीजों का एग्रीकल्चर जो है किया जाता है। जबकि आप वेस्ट की तरफ जैसे जैसे आते जाएंगे रेनफॉल का परसेंटेज जो है, रेनफॉल का अमाउंट जो होता है वो क्या होने लगता है, कम होने लगता है। तो इसीलिए वहां पर ऐसे फसल उगाए जाते हैं जिसको कम पानी की जरूरत पड़ती है, जैसे वीट हो गया, ये कहां पर उगाए जाते हैं, वेस्टर्न वाले एरिया पर जो है उगाए जाते हैं। अब हम लोग जिस प्लेन की बात कर रहे हैं ना उस प्लेन के बारे में जो है थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि उस प्लेन के और क्या-क्या चीजें हैं। तो देखो, the huge plain is around 2400 kilometre long and 150 to 480 kilometre wide. जिस नदर्न प्लेन के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं वो कितना लंबा है, देखो हिमालय से थोड़ा सा छोटा है, कितना किलोमीटर है, 2400 किलोमीटर लंबा है और कहीं-कहीं तो 480 किलोमीटर तक ये क्या है, चौड़ा है। तो इसका जो विड्थ है वो कितना है, 150 से लेकर 480 किलोमीटर के बीच में है।
It covers a total area of seven lakh seventy five thousand square kilometre. ये इतने बड़ा एरिया को जो है क्या करता है, कवर करता है। सोचो हमारे छत्तीसगढ़ का जो टोटल एरिया है वो one lakh thirty five thousand one hundred ninety one square kilometre है। तो हमारे छत्तीसगढ़ जैसे सात छत्तीसगढ़ आ जाएंगे ना, तो जितना एरिया होगा उतना एरिया कौन सा है, ये नदर्न प्लेन्स जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये पूरा एरिया कवर करता है। तो सोच सकते हो कि कितना बड़ा होगा। The Harappan civilization developed in this plain, और इसी प्लेन पर जो है हमारा हड़प्पन सिविलाइजेशन, जिसको हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, वो यहाँ पर जो है क्या हुआ है, डेवलप हुआ है। मोहनजोदाड़ो हो गया और हमारा धौलावीरा हो गया, ये सारे इसी प्लेन में जो है एग्जिस्ट करते हैं। अब आप सोचोगे कि ऐसा क्यों, तो फिर वही उसका रीजन है, पुराने लोगों को भी तो खाने के लिए अनाज, रोटी, चावल सब चाहिए, पानी चाहिए, तो वो कहाँ पर अवेलेबल है, इसी प्लेन एरिया पर अवेलेबल है। इसीलिए जो पूरा एंशिएंट जो सिविलाइजेशन है वो इसी नदियों के किनारे, इसी नदर्न प्लेन्स पर जो है क्या हुआ है, स्टार्ट हुआ है। Majuli island in Assam is the biggest riverine island in the world. अब आपने सुना होगा आइलैंड तो ओशन या सी बनाते हैं, एक ऐसा भी हमारे भारत देश में या दुनिया में बोल सकते हो कि एक ऐसा भी आइलैंड है जिस आइलैंड का फॉर्मेशन एक रिवर के रिवर के थ्रू जो है किया जाता है, और उस आइलैंड का नाम क्या है, मजूली आइलैंड। और इसको फॉर्म कौन सा रिवर करता है, ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है करता है। आइलैंड का मतलब यह होता है कि एक ऐसा लैंडलॉक एरिया जिसके चारों तरफ क्या होता है, पानी होता है और बीच में जमीन होता है। तो जनरली ये आइलैंड जो होते हैं सी या ओशन में देखने को मिलता है, जैसे लक्षद्वीप हो गया एक आइलैंड है, अंडमान निकोबार एक आइलैंड है, मालदीव एक आइलैंड पर बसा हुआ कंट्री है। तो उसी तरीके से वो सब तो सी और ओशन बनाते हैं। मजूली आइलैंड जो है इसको कौन फॉर्मेट करता है, एक ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है फॉर्मेट जो है करता है। अब आप देख सकते हो जो ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा हमारा क्या है, नदर्न प्लेन है, ठीक है। ये देखो कुछ हिस्सा पाकिस्तान का सिंधु ये जो है पाकिस्तान का एरिया है, यहां भी है कुछ एरिया इसका। फिर हमारा पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, यूपी हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया। इसके अलावा ये देख सकते हो आपका ये जो असम हो गया, अरुणाचल प्रदेश का कुछ हिस्सा हो गया, फिर ये पूरा का पूरा बांग्लादेश हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। ये ग्रीन ग्रीनिश एरिया जो है ये क्या है हमारे, ये जो है नदर्न प्लेन्स हैं। अब इसमें देख सकते हो बहुत सारे रिवर हैं। जैसे अगर हम लोग वेस्ट की तरफ देखें तो झीलम है, चेनाब है, रावी है, सतलज है। अगर सेंट्रल में देखें तो यमुना है, गंगा है, घाघरा है, गंडक है, कोसी है। नीचे से देखें तो हम लोग चंबल है, सिंध है, बेतवा है, केन है, यहाँ पर सोन रिवर है, यहीं पर पटना है। और अगर हम लोग ईस्ट की तरफ देखें तो यहाँ पर क्या है, ब्रह्मपुत्रा जो है रिवर है, जो कि दुनिया का सबसे चौड़ा है, ठीक है, वन ऑफ द क्या बोलते हैं, वाइडेस्ट रिवर है वो, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं हम लोग कि ये जो प्लेन एरिया है ना, इस प्लेन एरिया का फॉर्मेशन जो है कैसे हुआ है, ठीक है। So the formation of the plains, We learned in the previous chapter that the Himalayas were formed by the geographical distribution at the bottom of the Tethys Sea. हमने ये पढ़ा था कि हिमालय का फॉर्मेशन कैसे हुआ है, तो हम लोगों ने पढ़ा था कि जो यूरेशियन प्लेट है और जो इंडियन प्लेट है वो दोनों मूव कर रहे थे और इनके मूव करने के दौरान जब ये आपस में टकराए तो जो नीचे का जो मलबा जो जमा हुआ था, जो सेडिमेंट जमा हुआ था, वही चीज क्या होता है हिमालय के रूप में जो है क्या होता है, फॉर्मेट होता है। अब इसी हिमालय का जो बॉटम एरिया है ना, जहां पर पहला टेथिस सी था, वहां पर जो है क्या है, बहुत सारे जो है रिवर्स क्या करते थे, कई सालों तक जो है अपने रिवर के पानी को जो है लाकर छोड़ते थे और वहां पर कई तरह के सेडिमेंट्स को जो है क्या करते थे, लाकर छोड़ते थे। तो हिमालय के बाद टेथिस सागर का जो बचा हुआ हिस्सा है उन्हीं हिस्सों पर जो है कौन रिवर फ्लो होते थे, इंडस हो गया, गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्र रिवर जो है, ये सब इन्हीं प्लेट्यू पर जो है क्या होते थे, फॉर्मेट होते थे और फ्लो होते थे। और यही क्या करते थे, बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है सेडिमेंट्स को लाकर जो है इस जगह पर डिपॉजिट करते थे और कई सालों तक ये डिपॉजिट लाने के कारण से जो हिमालय का जो बॉटम वाला एरिया था, जो टेथिस सागर का हिस्सा है, वहां पर जो है अब प्लेन जैसा एरिया जो है फॉर्मेट जो है होने लगा। और इस प्लेन एरिया के फॉर्मेट होने के पीछे कई सालों की जो है मेहनत है। तो आपको समझ में आया, पहले दो प्लेटों के टकराने के कारण हिमालय का फॉर्मेशन हुआ। हिमालय के फॉर्मेशन के बाद जो एरिया बचा हुआ था, जहां पर बहुत ज्यादा अमाउंट में वाटर फ्लो होता था गंगा, ब्रह्मपुत्र, इंडस रिवर के कारण से, वहां पर कई सालों तक जो है, कई हजारों सालों तक सेडिमेंट के फ्लो होने के कारण वहां का पानी जो है अब क्या होने लगा, प्लेन एरिया में जो है कन्वर्ट होने लगा, क्योंकि सेडिमेंट कंटिन्यूअसली वहां पर आके जमा हो रहे थे। I hope आपको ये बात क्लियर हो गया होगा। चलो अब हम लोग आगे देखते हैं फिजिकल डिवीजन ऑफ प्लेन। अब अभी जो हमने ग्रीन एरिया देखा था, इस ग्रीन एरिया को हम लोग जो है क्या करेंगे, तीन पार्ट में जो है डिवाइड करेंगे। पहला जो पोर्शन होगा हमारा वो होगा हमारा यहां से लेके यहां तक, ये वाला एरिया। और इस एरिया को हम लोग किस नाम से देखेंगे, इंडस रिवर फ्लो सिस्टम देखेंगे। फिर जो सेंटर वाला जो पार्ट है इसको हम लोग गंगा फ्लो सिस्टम के बारे में देखेंगे, और जो ईस्टर्न वाला ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग ब्रह्मपुत्रा के रीजन के बारे में जो है समझ के जो है पढ़ेंगे। तो तीन पार्ट में हम लोग इसको प्लेन को डिवाइड करेंगे। पहला है हमारा इंडस सतलज प्लेन, दूसरा है गंगेटिक प्लेन और तीसरा है हमारा ब्रह्मपुत्रा प्लेन। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं द इंडस सतलज प्लेन्स के बारे में, ठीक है। The Indus Sutlej plain was created by the sediments deposited by the Indus and the tributaries Sutlej, Beas, Ravi, Chenab and Jhelum. ये जो हम लोग जिस इंडस सतलज प्लेन के बारे में बात कर रहे हैं, जहां पर मॉडर्न डेज का पंजाब और हरियाणा एग्जिस्ट करता है, वहां पर जो है क्या था पहले, वहां पर भी जो है टेथिस सागर का रेसिड्यू बचा हुआ था। इसके अलावा जो है, जो इंडस रिवर है और इसके जो ट्रिब्यूटरीज हैं, ये सारे के सारे रिवर्स और ट्रिब्यूटरीज मिलकर वहां पर कंटिन्यूअसली जो है क्या करते थे, सेडिमेंट्स को लाकर जो है जमा करते थे। तो जहां पर पहले पानी था, टेथिस सी था, हिमालय के माउंटेन होने के बाद भी, फॉर्मेट होने के बाद भी जो बचा हुआ था वहां पर पानी था, जहां पर कंटिन्यूअसली कई सालों तक सेडिमेंट्स को लाने के कारण अब वो भी एरिया कैसे कन्वर्ट होने लगे, प्लेन्स एरिया में कन्वर्ट होने लगे। और इसका जो मैक्सिमम हिस्सा है वो आज के प्रेजेंट पाकिस्तान में जो है एग्जिस्ट जो है करता है।
In India it cover the state of Punjab and Haryana, hence it is called the Punjab Haryana plains. और हमारे इंडिया के अगर हम लोग बात करें तो हमारे इंडिया में दो ही मेजर स्टेट्स है जहां पर जो है the Indus Sutlej plain exist करता है, और वो है पंजाब और हरियाणा। बाकी मैक्सिमम पोर्शन कहां पर है? पाकिस्तान में है। It is flat and the fertile. अब इस लैंड की सबसे बड़ी स्पेशलिटी क्या है कि यह फ्लैट है और फ्लैट लैंड पर जो है एग्रीकल्चर या क्रॉपिंग कर पाना बहुत आसान होता है, और दूसरा फर्टाइल है। The rivers of the region have created different landform such as Bet and Doab. अब ये जो रिवर है कंटिन्यूअसली फ्लो हो रहे थे, कौन कौन से? सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम, ये जो है दो एरिया का मेन फॉर्मेशन करते हैं, दो लैंड फॉर्म्स का क्रिएशन करते हैं। एक को बोलते हैं बेत और दूसरे को बोलते हैं दोआब। तो बेत का मतलब क्या है? जिस एरिया पर जो है बाढ़ आता है, फ्लड अफेक्टेड एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं? बेत बोलते हैं। और दोआब का मतलब होता है कि दो रिवर्स के बीच का area, land between the two rivers such as Beas and Bari Doab. ठीक है, मतलब पंजाब क्या है? पांच रिवर का जो है लैंड है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? पंजाब बोलते हैं। तो दोआब का मतलब क्या होता है? दो रिवर के बीच का एरिया, और पंजाब मतलब पांच रिवर जहां पर आकर कंबाइन होते हैं उसको पंजाब बोलते हैं। Numerous irrigation facilities have been developed here because of the penin-, perennial river and the productive land. This network of the canal and tube well helped the users in the Green Revolution in the region, and the prominent cities include Amritsar and Chandigarh, etc. अब जिस एरिया के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं वहां पर पंजाब और हरियाणा आता है, तो मैंने वहां पर बता दिया आपको कि यहाँ का जो जमीन है वो कैसा है, फ्लैट है, और दूसरा क्या है, फर्टाइल है। तो इसके कारण से यहाँ पर जो है एग्रीकल्चर कर पाना क्या होता है, बहुत ज्यादा इजी हो जाता है। इसके अलावा बाकी रही सही जो कमी थी, जो वाटर की कमी थी, उसको यहाँ पर ट्यूबवेल वगैरह के थ्रू या कैनल वगैरह के थ्रू उसको कंप्लीट कर दिया जाता है और प्रोडक्शन जो है काफी ज्यादा यहाँ पर जो है लिया जाता है। आपने सुना भी होगा ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में, तो ग्रीन रिवोल्यूशन जो स्टार्ट हुआ था वो इसी पंजाब और हरियाणा वाले एरिया में जो है हुआ था। और यहीं पर स्टार्ट होने का रीजन क्या है, एक तो जमीन फ्लैट है और दूसरी क्या है, फर्टाइल है, तीसरी पानी की कमी नहीं है। तो इन चीजों के कारण जो है पंजाब और हरियाणा में ग्रीन रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था। अब हम लोग थोड़ा समझते हैं कि इस रीजन पर जो है इरिगेशन कैसा है और ग्रीन रिवोल्यूशन जो है क्यों स्टार्ट हुआ था। ये आप मैप में देख सकते हो, ये आपका इंडस सतलज प्लेन का एरिया है। इसका ये वाला हिस्सा जो है, ये जो ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, अगर दिख रहा होगा मैं कर्सर जहां पर चला रहा हूं, इस कर्सर वाले एरिया पे जहां पे जो है ये चल रहा है, ये हमारा इंडिया है। बाकी इधर वाला जो हिस्सा है, इधर वाला हिस्सा क्या है, पाकिस्तान में जो है एग्जिस्ट करता है। तो इरिगेशन के बारे में देखते हैं। After independence, India adopted a new agriculture policy that led to rapid development of the irrigated region of Punjab, Haryana and Western Uttar Pradesh. Agricultural production increased manifold as a result of intensive agriculture practices based on the use of the short division, high yielding varieties, seeds, irrigation, fertilizers, pesticides, etc. Per hectare, yields rose even on small size farm. The new agriculture technique helped the farmers harvest two crops in a year. This increased their income and the, uh, was prosperity all around. अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, इंडिया जब इंडिपेंडेंट हुआ था 1947 में ना, तो हमारे इंडिया में इतना ज्यादा अमाउंट में क्रॉप नहीं था कि हम अपने इंडिया के सारे पॉपुलेशन को फीड कर सके। मतलब एक सब, एक, एक हिसाब से आप समझ सकते हो फूड शॉर्टेज की प्रॉब्लम हमारे इंडिया के इंडिपेंडेंट होने समय थी। तो उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू या इंदिरा गांधी या जो भी उस समय के जो थे, वो, वो सारे प्राइम मिनिस्टर ने ये सोचा कि हमारे इंडिया में फूड शॉर्टेज का प्रॉब्लम है, हम हमारे यहाँ रहने वाले लोगों का ही पेट नहीं भर पा रहे हैं। हम लोग हमेशा अमेरिका से जो है क्या करते थे, चावल वगैरह जो है मंगाते थे। आप इमेजिन करके देखिए, आज से ज़्यादा नहीं 60-70 साल पहले जो है हमारे यहाँ सफिशिएंट अमाउंट में फूड नहीं होता था। हम क्या करते थे, अमेरिका के भीख पर जो है क्या करते थे, डिपेंड करते थे। एक तरीके से भीख ही समझ सकते हैं, क्योंकि अमेरिका उस समय से जो है क्या बहुत पहले से डेवलप कंट्री है, वहां पर नई नई टेक्निकों को यूज करने के कारण जो फूड का प्रोडक्शन है वो क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है। और एक तो अमेरिका अपने आप को सुपर पावर समझता था पहले भी, तो हम लोग क्या करते थे, जब हमारे यहाँ जो है फूड का प्रोडक्शन कम होता था, फूड शॉर्टेज होता था, तो हम लोगों को गरीब कंट्री समझकर जो है वो क्या करते थे, दान में जो है क्रॉप को जो है हम लोगों को देते थे। तो ये चीजें जो है हमारे उस समय के करंट प्राइम मिनिस्टर्स को अच्छा नहीं लगता था कि हम लोग हमारे इंडिया में जो है इतने कैपेबल नहीं है क्या कि हम लोग हमारे इंडिया के लोगों का पेट भरने के लिए अमेरिका का जो है वेट करते हैं कि कब वो हमें भीख देगा और हम लोग उसको क्या करेंगे, हमारे इंडिया वालों को बांटेंगे। तो ये चीजें जो है उनको हर्ट करी और इसी कारण से वो जो है उन्होंने क्या किया, पंजाब और हरियाणा वाले एरिया को चूज किया कि हम लोग इन एरिया पर क्या करेंगे, फर्टाइल लैंड पर जो है हम लोग क्या करेंगे, नए तरीके से जो है क्या करेंगे, हम लोग यहां पर एग्रीकल्चर करेंगे और उसमें हम लोग जो है क्या करते हैं, ब्राजील से जो है एक नए तरीके के सीड्स को जो है हम लोग मंगाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं हाइब्रिड सीड्स या उसको हम लोग बोलते हैं हाई यील्डिंग वैरायटी, मतलब अच्छे क्वालिटी के, मतलब, मतलब कम अमाउंट में ज्यादा प्रोडक्शन देने वाले सीड्स को जो है हम लोगों ने क्या किया, ब्राजील से कनाडा से मंगवाया। इरिगेशन फैसिलिटीज को हमने सही किया, उस पर फर्टिलाइजर्स हमने यूज किए, पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज किए, तो हमने देखा कि पर हेक्टेयर जो हमारा प्रोडक्शन जो पहले हो रहा था अब वो क्या हो गया, काफी ज्यादा जो है इंक्रीज हो गया। भले ही लैंड का साइज कम था लेकिन राइस का प्रोडक्शन, क्रॉप्स का प्रोडक्शन जो है क्या हो गया, बहुत ज्यादा हो गया इसी एरिया पर, इन एरिया पर, ठीक है। तो इसके कारण से क्या हुआ, लोगों का इनकम बढ़ा और वहां पर हर जगह जो है प्रॉस्पेरिटी आई। और जहां पर हम लोग एक समय जो है अमेरिका पर डिपेंडेंट होते थे कि कब वो हमें भीख देगा और कब हम लोग अपना घर में खाना बनाएंगे करके, अब उस चीजों से हम लोग क्या हो गए, खत्म हो गए। पहले हम लोगों के पास क्या था, फूड जो है डेफिसिट था, अब हम लोग फूड सरप्लस हो गए। मतलब अब हमारे यहाँ इतना ज्यादा राइस हो गया कि हम लोग हमारे इंडिया के रहने वाले सारे लोगों का पेट भी भर सकते थे और पेट भरने के बाद हमारे यहाँ जो है एक्स्ट्रा चावल जो है वो बच भी जाता था, तो हम लोग फूड सरप्लस हो गए। और थैंक्स टू ग्रीन रिवॉल्यूशन और उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थी, स्पेशली जो इंदिरा गांधी जो थी, जो शॉर्ट टाइम के लिए उस समय पीएम बनी थी, उन्हीं के बदौलत जो है, और बाकी जवाहरलाल नेहरू का भी कंट्रीब्यूशन है, लाल बहादुर शास्त्री का भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन है, तो इन लोगों के कारण जो है वहां पर ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ और वहां पर जो है क्रॉप्स का प्रोडक्शन अच्छे से होने लगा। इसीलिए आप देखेंगे कि पंजाब हरियाणा के जो भी किसान होते हैं वो हर किसान के यहाँ बुलेट हो गया, कार हो गया, हार्वेस्टर हो गया, ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में जो है रहता है। तो उनके पास इतना पैसा कहाँ से आता है? तो उनके पास जो है हम लोगों के यहाँ छत्तीसगढ़ में क्रॉप का प्रोडक्शन जो है अभी अभी बढ़ा है। अभी 15-20 सालों में हमारे यहाँ फर्टिलाइजर वगैरह के यूज़ करने से जो है अपने मम्मी पापा से पूछना जो एग्रीकल्चर करते हैं, पहले इतना ज़्यादा अमाउंट में जो है राइस का प्रोडक्शन नहीं होता था। लेकिन जब हमारे यहाँ फूड का प्रॉब्लम होता था तो पंजाब हरियाणा वाले नाचते थे, उनके यहाँ साल में दो दो बार तीन तीन बार एग्रीकल्चर होता था, तो उनको पैसा ज़्यादा मिलता था। तो पुराना पैसा उनके यहाँ बसा हुआ है, जिसके लिए हर दूसरे घर में आपको देखने को मिल जाएगा बुलेट है, महंगी महंगी कार है, हार्वेस्टर है, जेसीबी है, ये बड़ी बड़ी चीजें उनको देखने को मिलेगी क्योंकि पहले से उनके पास पैसा जमा है ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम से। The Green Revolution helped India become self-sufficient in the food production. Beside wheat crops like the millets, maize, cotton, sugarcane, etc. cultivated, nowadays rice is grown in the some part of this region. अब यहाँ पर देखो, इसी एरिया पर ग्रीन रेवोल्यूशन के कारण अब हमारे पास सफिशिएंट अमाउंट में क्या होने लगा, फूड का प्रोडक्शन होने लगा, जिसमें व्हीट था, मिलेट्स था, मेज था, कॉटन था, शुगर केन था, ये सब चीजें जो है होने लगी। लेकिन अब देखो, अब बोलते हैं कि नहीं भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं, हर रात के बाद सवेरा होता है। तो पंजाब वाले जो है 1966 से लेकर जब से ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था अब तक जो है 50-60 सालों में बहुत इंजॉय कर रहे, बहुत प्रोडक्शन कर ले, जितना मन चाहा साल में दो बार तीन बार ट्यूबवेल वगैरह लगाकर, फर्टिलाइजर लगाकर, पेस्टिसाइड लगाकर जो बहुत ज्यादा प्रोडक्शन कर ली। अब उनके यहाँ प्रॉब्लम क्या आ रही है, अब आप एक ही जमीन पर बार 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 साल में तीन तीन बार एग्रीकल्चर करेंगे और उसमें पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर्स को डालते रहेंगे तो जमीन भी एक टाइम के बाद जो है जवाब दे देगी, बोलेगी मुझे माफ करो, अब मैं प्रोडक्शन नहीं कर पाऊंगी। इसीलिए अब आप देखोगे कि पंजाब हरियाणा के जो किसान है ना, वो अपने जमीनों को बेचकर जो है अब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ ऐसे रीजन्स पर जो है क्या हो रहे हैं, आकर सेटल डाउन हो रहे हैं। ठीक है, क्योंकि अब वहां पर प्रोडक्शन तो हो नहीं रहा है, तो इसी कारण से अब वो अपने सारे जमीनों को बेचकर दूसरे कामों में क्या हो रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं। तो आपको समझ में आया माजरा क्या है इतना अमीर होने का। और अमीर होने के बाद तो अच्छी है, लेकिन इन्हीं के बदौलत हम फूड सरप्लस भी बन, बन गए, तो इस बात को भी हमें नहीं भूलना चाहिए, इस बात के लिए भी हमें thank you जो है बोलना चाहिए। तो हर दिन के बाद रात होता है, हर रात के बाद दिन होता है, वैसे पंजाब वालों का भी रात आने वाला है। ठीक है, the plains of Punjab and Haryana, अच्छा क्वेश्चन डिस्कस करने बोला है, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। The plains of the Punjab and Haryana receive the scant rainfall, yet their agriculture production is high. What made this possible? ये पूछ रहा है कि पंजाब और हरियाणा में अगर हम लोग देखें तो साल भर में जो बारिश होती है वो बहुत ज्यादा तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी इनके यहाँ इतना ज्यादा एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन क्यों होता है? तो आंसर मैंने आपको बता दिया क्यों होता है। एक तो यहाँ पर का जमीन जो फ्लैट है, फर्टाइल है, रिवर फ्लो होता है। इसके अलावा thanks to green revolution यहाँ पर हाई क्वालिटी के वीड्स यूज होते हैं, हाई क्वालिटी के जो है पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए, इवन पानी जहां पर नहीं पहुंच पाता है वहां पर एक कैनल बना लिए हैं, कैनल भी जहां बनाना पॉसिबल नहीं है, ये भाई साहब लोग वहां पर ट्यूबवेल बना दिए हैं बड़े बड़े। पंजाबी गाना में आपने देखा भी होगा कि ट्यूबवेल के पास जो है हीरो और हीरोइन गाने का शूटिंग करते रहते हैं। ठीक है, तो ये सब चीजों के कारण से जो है यहाँ पर क्या हुआ है, एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन जो है बहुत ज्यादा अमाउंट में जो है होता है।
What is the main source of irrigation here? यहाँ पर मेन सोर्स क्या है? रिवर है, कैनाल है, ट्यूबवेल है, ये सब जो है यहाँ पर मेन सोर्स है। Is the area where we live plain और plateau, where is easier to dig a well and why? हम लोग जिस एरिया पर रहते हैं वो एरिया हमारा कैसा है? प्लेन है, ठीक है। हमारा अगर सेंट्रल छत्तीसगढ़ की बात करें तो हमारा सेंट्रल छत्तीसगढ़ मेनली कैसा है? प्लेन है। और हमारे यहाँ जो है इजी काम क्या है? हमारे यहाँ इजी काम है कैनल का बना पाना। हम लोग जो है, हम लोगों के यहाँ वेल का बना पाना ज़्यादा जो है पॉसिबल नहीं है। वेल वहाँ पर ज़्यादा अच्छे होते हैं, जो पठारी एरिया होता है, जहाँ पहाड़ी एरिया होता है, माउंटेन्स होते हैं, वहाँ पर जो है वेल का होना ज़्यादा अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do the rivers in Punjab and Haryana have water all year around when the rainfall is so low? वही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पंजाब और हरियाणा में ऐसा क्या सिस्टम है जिसके कारण से वहां पर कम बारिश होने के कारण भी बाद भी जो है वहां पर इतने अच्छे एग्रीकल्चर या वाटर की फैसिलिटी अवेलेबल है। तो देखो, आपको मैं बता दूं कि पंजाब और हरियाणा में एक ऐसा ज्योग्राफिकल लोकेशन पर सेटल है ना जहां पर बहुत सारे रिवर्स फ्लो होते हैं, ठीक है। पंजाब का नाम ही पांच नदियों के कारण से पड़ा है, रावी, बिना, रावी, ब्यास, चनाब, झेलम, सतलज, इन सब चीजों के कारण ही जो है बड़ा है। तो यहाँ पर क्या होता है, बहुत ज्यादा पानी जो है साल भर जो है बहते रहता है। तो ये लोग क्या किए हैं, बहुत बड़े बड़े कैनल्स बना लिए हैं और कैनल बनाकर जो है पानी जहां पर नहीं होती है वहां पर इन रिवर्स के थ्रू जो है क्या करते हैं, वहां पर जो है वो अपने लैंड तक जो है पहुंचाते हैं। देखो, canal reach the water over a wide area, it is easy to construct canal in the plains. वही बात बोल रहा है कि प्लेन एरिया पर कैनल्स का बन पाना क्या होता है, काफी ज्यादा इजी होता है। Because the rivers float almost the level of the surrounding field, the bank of the river are bridged to build the canals, the water flows to the field through the this canal. Since the land is not, uh, undulting, canals are carry water to the distance field. Plain area जो होती है वहां पर जो है कैनल्स का बना पाना इजी होता है। और ये तो एरिया ऐसे ज्योग्राफिकली पुराने तरीके से नेचुरली क्या है, काफी ज्यादा फ्लैट है, तो इसीलिए क्या करते हैं यहाँ के लोग जो है, मतलब अभी तो नहीं करते, पहले क्या की इन्होंने जो नदी का जो किनारा होता है वहीं से ये क्या करते हैं, बहुत बड़े बड़े कैनल बनाते हैं। और यहाँ की जमीनें भी फ्लैट है, तो कैनल्स के थ्रू पानी क्या होता है, बड़े ही आराम से जो है कितना भी दूर आपको ले जाना हो आप कैनल्स के थ्रू क्या कर सकते हैं, पानी को जो है ले जा सकते हैं। A high dam was built across the Sutlej River at a place of called Nangal. It is called the Bhakra Nangal Dam. Punjab's canal network was laid after the dam was constructed. Bhakra Nangal also produces hydroelectricity. As a result, homes were electrified in the region could also industrialize. अब यहाँ पर देखो, भगवान जब मेहरबान होता है किसी के साथ ना तो बहुत ज्यादा होता है, छप्पड़ फाड़ के देता है बोलते हैं ना, वही चीज इनके पास ये हुआ। एक तो ये ऐसे जगह पर बसे हैं जहां पर बहुत सारे रिवर्स फ्लो होती हैं, दूसरा इनके यहाँ ग्रीन रेवोल्यूशन हो गया, प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होने लगा। तीसरा यहाँ पर क्या हुआ कि हरियाणा और पंजाब के बॉर्डर के पास एक जगह है नांगल, यहाँ पर जो है एक डैम बना दिया गया, बहुत बड़ा डैम ना, भाखड़ा नांगल डैम जिसको बोलते हैं। तो ये जो भाखड़ा नांगल डैम है ना, यहाँ पर पानी स्टोर होने लगा।
स्टोर होने लगा तो लोग क्या करने लगे, कैनल्स के थ्रू यहाँ से पानी को अपने एरिया पर ले जाने लगे। प्लस यहाँ पर पानी के स्टोर होने के कारण, टेक्नोलॉजी के कारण यहाँ पर क्या हो गया, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने लगा। अब देखो पानी की समस्या भी सॉल्व हो गई, फर्टिलिटी तो ऑलरेडी है ही। अब इस पानी से क्या बनाने लगे, बिजली बनाने लगे। अब इस बिजली से क्या होने लगे, यहाँ पर इंडस्ट्रीज भी ओपन होने लगा। तो जितना प्रोडक्शन होता था उस प्रोडक्शन को ये क्या करते थे, इंडस्ट्रीज में लाकर चावल को बेस्ट क्वालिटी, शुगर केन को, कॉटन को, कपड़ा वगैरह दुनिया भर के चीजों में बना बनाकर क्या करने लगे, फायदा जो है ये उठाने लगे। तो ये सब कहां पर पॉसिबल हो पाया, इन्हीं रिवर्स, इन्हीं ग्रीन रेवोल्यूशन के कारण जो है क्या हो पाया, पॉसिबल हो गया। अब मैं आपको एक बार जो है क्या करता हूं, भाखड़ा नांगल डैम को जो है मैं आपको दिखाता हूं कि कहां पर जो है वो बसा हुआ है। सो देखते हैं हम लोग भाखड़ा नांगल डैम को। यहाँ पर हम लोग भाखड़ा नांगल को सर्च करते हैं तो आप वहां पर देखेंगे कि कितना बड़ा जो है वहां पर डैम जो है क्या हुआ है, कंस्ट्रक्ट हुआ है, जो कि काफी ह्यूज अमाउंट ऑफ वाटर को क्या करता है, स्टोर करके रखता है। आप देखो इतना ज्यादा पानी, आप इमेजिन करो मैप जो होता है काफी बड़े जगह को छोटा करके दिखाता है, तो आप सोच सकते हो कि कितना बड़ा जो है यहाँ पर डैम बनाया गया है। और आपको जूम करके मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस, अच्छा एक बार मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि कितना वाटर को स्टोर करके रखा है। देखो इतना ज्यादा एरिया वाटर को स्टोर करके रखा है, इसी से बहुत सारे कैनल्स बने हुए हैं और इन कैनल्स के थ्रू लोग जो है क्या करते हैं, पानी को एक जगह से दूसरे जगह जो है लेकर जो है जाते हैं। तो ये रहा हमारा भाखड़ा नांगल डैम, आप देख सकते हो यहाँ पर बनाया गया है और यहीं पर जो है क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है, जिसके कारण से यहाँ पर इंडस्ट्रीज जो है क्या हुई है, यहाँ पर जो है सेटअप जो है हो पाई है। तो ये मेरे ख्याल से जो भाखड़ा नांगल डैम है ना, ये इंडिया का या दुनिया का साथ सबसे हाईएस्ट या कंक्रीट बेसिस पर कुछ तो इसके पास रिकॉर्ड है, ठीक है। ये भाखड़ा नांगल डैम है। एक बार मैं आपको हीराकुंड डैम का भी दर्शन करा देता हूं, तो आप देखेंगे कि ये दोनों जो है ना, ये दोनों बहुत फेमस है। एक हाइट के कारण फेमस है और एक जो है लेंथ के कारण जो है क्या है, फेमस है, ठीक है। तो एक बार हीराकुंड में चलते हैं, यहाँ पर भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। हमारे छत्तीसगढ़ से जो महानदी रिवर जो निकलती है ना, वही जाकर उड़ीसा में जब फ्लो होती है तो वहां पर जो है क्या बसा हुआ है, हीराकुंड डैम जो है उड़ीसा वालों ने बना दिया है, जिसके कारण से वहां पर भी एग्रीकल्चर फैसिलिटीज जो है क्या हुई है, बहुत अच्छे से जो है डेवलप जो है हो पाई है, ठीक है। ये देखो ये सबसे लंबा है, ठीक है, ये सबसे लंबा है। अगर आप कभी उड़ीसा घूमने जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये देखो ये इतना बड़ा जो है क्या है, ये डैम है, ठीक है। तो ये दोनों जो है हमारे इंडिया के प्राउड हैं, जो कि आसपास के रीजन्स को फर्टाइल बनाते हैं, ठीक है। चलो इस वीडियो पर यही देख, यही इस वीडियो को हम लोग यहीं पर कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग क्या करेंगे, गैंगेटिक प्लेन के बारे में जो है हम लोग पढ़ेंगे और इसके बारे में समझेंगे कि ये जो एरिया है ये कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, यहाँ पर कैसे फर्टाइल लैंड पाए जाते हैं, क्या-क्या एग्रीकल्चर जो है यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। सो I hope आपको चैप्टर समझ में आ रहा होगा।
चैप्टर थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं बोलूँगा मैं, बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो इसके वीडियोस काफ़ी पार्ट्स में आएंगे, तो आप थोड़ा पेशेंसली चीज़ों को समझिए। आप ये मत सोचिए कि मुझे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी पढ़ना है, आप ये सोच के चलिए कि मुझे एक नॉलेज भी गेन करना है, हमारी ज्योग्राफी के बारे में, हमारे इंडिया के क्या क्या फीचर्स हैं उसके बारे में भी जानना है। अगर आप ये सोचकर स्टडी करोगे तो आपको सोशल साइंस जो है बहुत ही ज़्यादा जो है क्या लगेगा, इंटरेस्टिंग लगेगा। नहीं तो अगर आप सोचोगे कि मुझे एग्जाम में लिखना बस है करके, तो ये बोरिंग लगेगा, वीडियो देखते देखते हो सकता है कि आप सो भी सकते हो, ठीक है। सो आपसे लास्ट में एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को जब सब्सक्राइब कर लीजिए, आप आप वीडियोस को देखते हैं, लाइक्स करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन चैनल को जो है सब्सक्राइब करने का जब बारी आता है तो आप सब्सक्रिप्शन जो करते हैं बहुत ही कम जो है करते हैं। तो बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।